जागते तो आप रोज हैं, अब जागो अपनी सेहत के लिए। जिंदगी की रेस में भागते तो रोज हैं, अब दौड़ो अपने लिए, क्योंकि फिट रहेगा इंडिया तभी तो हिट रहेगा इंडिया। देखिए द एचडी न्यूज की खास पेशकश, आपकी सेहत aapka doctor, हर बुधवार सुबह आठ बजे।
aapka doctor aapki sehat, the HD news पे लगातार आप ये कार्यक्रम को देखते रहे हैं और आज इसी कड़ी में हमारे साथ दन्त रोग विशेषज्ञ जो हैं Dr Ashutosh Trivedi वो मौजूद हैं और इनसे पहले भी हमारी टीम ने इनसे चर्चा की थी, इनसे बात की थी। आज हम फिर पुनः इनसे बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा इनके बारे में हम बताएंगे। आप अपने सहयोगी से कहना चाहेंगे, ये इधर दिखा है, तमाम जो आपकी नज़रें जा रही हैं सारी प्रतिमा गणेश जी का है। जो भी आप आ, आ, आर्ट देख रहे हैं, जो भी आप मूर्ति देख रहे हैं, जो भी तस्वीर देख रहे हैं, उसमें गणेश जी की प्रतिमा आपको दिखेगी। जहाँ जहाँ भी आपकी नज़रें जा रही है, जहाँ जहाँ हमारे सहयोगी कैमरा के माध्यम से दिखा रहे हैं, गणेश जी की प्रतिमा ही आपको दिखेगी। सहयोगी से मैं कहना चाहूँगा पूरी प्रतिमा को वो दिखाएं, और पीछे भी है लगा हुआ, तमाम जगह पर आप देखेंगे जो सिर्फ गणेश जी की ही प्रतिमा है। ये एक राज है, ये हम जानेंगे खुद इन्हीं की जुबानी, जो आखिर क्यों जो गणेश जी की प्रतिमा ही इनके जो रूम है जिनमें ये चिकित्सा उपचार करते हैं मरीजों का, उनमें यही प्रतिमा दिख रही है। हम जानेंगे। आशुतोष त्रिवेदी जी, आपका पुनः स्वागत है aapka doctor aapka sehat कार्यक्रम में।
बिल्कुल। और मैं
और गणेश जी की जो प्रतिमा है डॉक्टर साहब, हम ये जानना चाहेंगे इसके पीछे राज क्या है, थोड़ा सा बताइए कुछ, अगर अच्छी चीज़ें हो जो आपके जो मरीज हैं वो भी हमारे दर्शक हैं, तमाम दर्शक हैं, जो नए दर्शक हैं वो जाने जो त्रिवेदी जी का ये आखिर क्या राज है, जो जहां भी मैं देख रहा हूँ गणेश जी गणेश जी गणेश जी।
बिल्कुल, अगर आप गणेश की प्रतिमा को कभी भी ध्यान से देखेंगे तो आप देखेंगे कि उनका एक दांत जो है वो टूटा हुआ है।
जी।
तो ये माइथोलॉजी में ये था कि गणेश की जो गणेश जी का जो एक दांत है वो टूटा हुआ था, और दांत शायद हमारे प्रोफेशन से, हमारा जो प्रोफेशन है वो दांतों का ही प्रोफेशन है, तो शायद कहीं ना कहीं ये लगाव मुझे ऐसा लगा कि गणपति की जो प्रतिमा है उसमें उनका दांत नहीं है, तो शायद डेंटिस्ट जो है वो दांत बनाने के लिए ही ये प्रोफेशन चुना गया है, तो शायद ये हमारे प्रोफेशन से बहुत मिलता जुलता है।
जी। जी। जी जी जी। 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 जी।
ये तो एक अलग बात हुई। वैसे हमारी जो ट्रेनिंग हुई है वो बॉम्बे में हुई, तो बॉम्बे में हमने बहुत सारे गणपति के मंदिर देखे, सिद्धि विनायक गया, वहाँ देखा तो एक अजीब सी शांति मिलती है।
जी। जी। जी।
और गणपति के बहुत सारे रूप मुझे एक साथ देखने को मिले, तो मैंने उनके हर रूप की मूर्ति को संयोजना शुरू किया और करते करते आज एक काफ़ी विशालकाय कलेक्शन हो गया है गणपति की मूर्ति का।
जी।
और सबसे आश्चर्य वाली बात है कि हमारे जो कलेक्शन में मूर्तियाँ जितनी हैं वो सब एक दूसरे से अलग हैं।
जी।
तो भगवान का जो रूप है वो अलग-अलग रूप है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप एक साथ भगवान की इतनी मूर्तियाँ नहीं रखनी चाहिए, तो मैं उन्हें यही कहता हूँ कि मुझे एक साथ भगवान के अलग-अलग रूप मिलते हैं। और शायद आज इस समाज में, हमारे जो समाज है हम लोग का, उसमें इस बात की ज़रूरत है और समझने की है कि समाज में भिन्न-भिन्न तरह के लोग रहते हैं, लेकिन सारे लोगों से मिलकर ही एक समाज बनता है। किसी एक जाति विशेष से आप समाज की जो कल्पना है वो, वो कर नहीं सकते हैं। तो हमारे समाज में अलग-अलग जाति, अलग-अलग धर्म के लोग बरसों से रहते चले आए हैं और शायद हमारा जो भारत है बाकी देशों से इसलिए भी अलग है कि यहाँ इतनी विभिन्नताओं के बावजूद भी भारत एक अभिन्न अंग है और भारत हमेशा सारे धर्मों को एक साथ लेके चलता है। और भारत की भौगोलिक स्थिति भी बिल्कुल उसी तरह की है कि एक तरफ अगर आपको कश्मीर है तो दूसरे तरफ रेगिस्तान है, नीचे जाते हैं तो पानी से घिरा एक समूह भी है, फिर नॉर्थ ईस्ट में आपको पहाड़ मिलते हैं। तो यहाँ रेगिस्तान भी है, पहाड़ भी है, बर्फ़ भी है। तो इतनी विभिन्नताओं वाला देश पूरे विश्व में कहीं नहीं है।
त्रिवेदी जी, हम यहाँ सवाल करेंगे, गणेश जी के प्रति इतनी आस्था, कुछ अगर जीवन में कोई ऐसे मोमेंट हो जो आप इस प्रतिमा से या फिर गणेश जी से जोड़ के देखते हैं तो साझा करिए।
बिल्कुल, हमारा जो एक बार क्या हुआ कि हमारे जो हमारे भाई साहब थे उनके दांतों में काफ़ी दर्द हुआ और उस समय मैं डेंटिस्ट्री नहीं पढ़ता था, तो मैंने, मैंने उस दिन होली का दिन था, तो मैंने बहुत सारे डेंटिस्ट के यहाँ गया पता करने कि आज कौन देखेंगे, तो उस समय कोई हमें मिला नहीं। और दांत का दर्द के बारे में मुझे उसी दिन पता चला कि इतना तीव्र था कि उनको काफ़ी दर्द हो रहा था। तो मुझे लगा कि मुझे इस प्रोफेशन में जाना चाहिए <clears throat> और उसके बाद मैंने ये प्रोफेशन को चुना <clears throat> और आज इस प्रोफेशन में लगभग 22 साल बीत चुका है। और गणेश जी की कृपा है कि हम लोग नए-नए विधि का प्रयोग करके मरीजों को अच्छी उन्नत दंत चिकित्सा देने में सक्षम हैं।
अब आते हैं हम डॉक्टर की जो उपचार होती है उस पर। आज बात करते हैं केविटी। जो केविटी की जो समस्या होती है अक्सर हम देखते हैं जो तमाम लोगों में होते हैं। शायद जहाँ तक छोटी मोटी जो मुझे भी जानकारी है तो ये है जो अगर आ, सुनने में आया है जो कॉफ़ी पी के अगर आप सो गए तो उससे चॉकलेट खाया उससे। डॉक्टर साहब ये तो हमारी अपनी राय थी जो हमें थोड़ी बहुत हम जानते हैं। कैविटी क्या है, क्यों होता है, कैसे इसका उपचार होगा, हम आपसे जानेंगे।
बिल्कुल, देखिए दांतों में, दांतों का जो सरफेस होता है, जो सतह होती है, वो चिकना नहीं होता है। उसमें बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स, जिसको कि हम लोग फिशर्स बोलते हैं, पिट्स बोलते हैं, जो दांतों को एक दूसरे की संरचना से अलग करता है। और दांतों में उस तरह का उभार या गहरापन इसलिए होता है कि हम खाना को अच्छे से चबा सकें, <coughs> अच्छे से उसको मसल सकें।
कभी-कभी होता है कि वो खाना हमारे दांतों के ऊपर रह जाता है। अगर हम अपने सफाई पे ध्यान न दें, नियमित रूप से ब्रश नहीं करें, खाने के बाद कुल्ला न करें, और वो खाना जो दांतों के ऊपर रह जाता है उसमें धीरे-धीरे बैक्टीरिया का अटैक होने लगता है और वो दांतों को नुकसान करता है और वही बाद में धीरे-धीरे दांतों में खड्डा या कैविटी के रूप में जन्म लेता है और धीरे-धीरे मरीज को दर्द भी होने लगता है और वो कैविटी बढ़ती चली जाती है और अगर समय पे इलाज ना कराया गया तो वो दांत बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है।
कैसे बचाव करें मरीज?
देखिए, पहला तो तरीका है कि आप अपने दांतों की नियमित सफाई रखें, दोनों टाइम ब्रश करें और जब खाना खाएं अच्छे से कुल्ला करें और साल में हर छः महीने पर अपने दंत चिकित्सक से ज़रूर मिले, क्योंकि जो कैविटी अगर हो रहा है उसको उसी समय हमने उपचार कर दिया, उस समय फिलिंग करा लिया तो वो कम खर्चे में आपके दांत बच सकते हैं। लेकिन अगर आप उसको नेग्लेक्ट करेंगे या उसको उस पर अपना एक्शन तुरंत नहीं लेंगे तो वो कैविटी धीरे-धीरे काफ़ी गहरी होती चली जाती है। फिर हमें रूट कैनाल ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है उस दांत को बचाने के लिए, जो एक खर्चीला ट्रीटमेंट है। तो अगर दांतों में खड्डे हैं और छोटी सी कैविटी अगर आप उसको उसी समय इलाज कराते हैं तो आप कम खर्चे में अपनी चिकित्सा करा सकते हैं। लेकिन आप अगर उसको नेग्लेक्ट करेंगे या उसको ये सोच के कि अपने से ठीक हो जाएगा या मैं बाद में कभी करा लूँगा, तो वो फिर आगे चल के महंगा इलाज में बदल जाता है।
आपके यहाँ अगर कोई मरीज आए तो आप कैसे उसका इलाज करते हैं? मतलब कितनी जो है संभावना बनती है जो वो ठीक हो जाता है?
हमारे यहाँ देखिए ज़्यादातर कैविटी के पेशेंट्स आते हैं, लेकिन वो लगभग उस कंडीशन में आते हैं जब उनके दांतों में दर्द होता है और मरीज़ अपने आप से भी बहुत सारा इलाज खुद कर लेता है, जैसे दवा खा लिया, दर्द ख़त्म हो गया तो वो निश्चिंत हो जाता है। लेकिन जब उसके दांतों में अत्यधिक पीड़ा होने लगती है और दवा से नहीं सुन, सुनता है तब वो हमारे पास आता है। तो हम उन्हें यही सलाह देते हैं कि दांतों में अगर कैविटी है और अगर आपको कभी भी दर्द या झंझनाहट हो रही है तो एक बार आप दंत चिकित्सक को ज़रूर दिखाएं, उसे नेग्लेक्ट ना करें, क्योंकि उस समय जो इलाज होगा वो जल्दी होगा और सस्ता होगा। और अगर आप उसको उस समय नहीं इलाज करते हैं तो धीरे-धीरे वो कैविटीज़ बढ़ जाता है और दांतों में सड़न ज़्यादा होने लगती है। कभी-कभी हम लोग को दांत निकालना भी पड़ता है।
तो ये हमारे साथ Dr Ashutosh Trivedi जी थे, जिन्होंने अपना कीमती समय में से हमें टाइम दिया और आप सबों को कैविटी के बारे में जागरूक किया। आप देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें the HD news और हमारे Facebook पेज को भी लाइक कर लें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको प्रत्येक खबर हम आप तक पहुंचा सकें। सहयोगी सोनू के साथ अंशु झा, एचडी न्यूज़, पटना।